जय हिंद एवरीवन, UPSC हिंदी पे आप सभी का स्वागत है। तो हम लोग अपना Current Affair सीरीज जो है फिर से कंटिन्यू करेंगे। तो ऑलरेडी जो है मेरे ख्याल से 19 लेक्चर्स हो चुके हैं Current Affair में, और अक्टूबर मंथ का Current Affair फिलहाल हम लोग कवर कर रहे हैं। तो विद इन फ्यू लेक्चर्स, चार पाँच लेक्चर में जो है अक्टूबर मंथ खत्म हो जाएगा। तो ये अपना सीरीज कंटिन्यूसली चल रहा है और हम लोग कॉम्प्रिहेंसिवली कवर कर रहे हैं। तो जो भी नए जुड़े हैं उनको मैं बता दूं कि लगभग लगभग हंड्रेड लेक्चर्स में जो है पूरा का पूरा Current Affair कवर कराया जाएगा। तो आप लोग ये सीरीज फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो आप लाइक भी कर सकते हैं। तो जो हम लोग का सबसे पहला जो टॉपिक होता है वो प्रीलिम्स स्पेसिफिक होता है, जो प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं, चाहे यूपीएससी हो चाहे पीसीएस हो, ठीक। तो आज मैंने उठाया है लिस्ट ऑफ डेफिशिएंसी डिजीजेस, ठीक है। तो इस पे क्वेश्चन मैंने देखे हैं पीसीएस में, तो काफ़ी क्वेश्चन इसमें आए हैं, ठीक है। तो फिर से पीसीएस क्वेश्चन रिपीट करती है, पीसीएस की आदत है, खासकर यूपी पीसीएस में रिपीट हो, होता है। तो आप लोग चेक कर लीजिएगा जो पीवाईक्यू है इसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं मेरे ख्याल से। तो जो Vitamin Deficiency होती है, जैसे समझिए कि हम लोग के बॉडी की एक तरीके से रिक्वायरमेंट होती है। एक तो हम लोग की बॉडी की फूड रिक्वायरमेंट होती है, अपने को खाना चाहिए, ठीक है, कैलोरी चाहिए अपने को, कैलोरी कंजम्पशन करना है, खाना चाहिए। कोई हम लोग फिजिकल वर्कआउट करते हैं, चलते हैं, घूमते हैं, दौड़ते हैं, <clears throat> तो हम अपने को क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए, ठीक है। तो अपने को फूड चाहिए, सिंपल सी बात है। तो गवर्नमेंट भी पहले ध्यान दी कि भाई लोगों की भूख खत्म की जाए। पहले तो लोगों में जो भूख है एक तरीके से दो तीन टाइम में कम से कम खाना है, तो फूड सिक्योरिटी पे गवर्नमेंट ने ध्यान दिया कि सबसे पहले जो है लोगों को खाना अवेलेबल होना चाहिए। सबसे पहले तो लोगों को ठीक ठाक खाना अवेलेबल होना चाहिए, ठीक, फूड सिक्योरिटी कम से कम वो हो, चाहे मिड डे मील वाला हो, चाहे नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत जो है पाँच किलो ग्रेन्स पर पर्सन दिए जाते हैं, ठीक है, पर मंथ। तो वो सभी चीज़ें तो फूड सिक्योरिटी को लेके हैं। उसके बाद गवर्नमेंट ने ध्यान दिया कि भाई फूड सिक्योरिटी तो हम लोग चावल दाल दे दे रहे हैं, रोटी दे दे रहे हैं, मतलब एक तरीके से चावल दे रहे हैं, गेहूं दे रहे हैं, दाल दे रहे हैं, उसमें फूड नीड तो पूरी हो जा रही है, कैलोरी मिल जा रही है, लेकिन न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, न्यूट्रिशन का अभाव रह जा रहा है एक तरीके से। न्यूट्रिशन आप समझ रहे हैं क्या है, ऐसे कुछ विटामिन्स जो हैं, जो कि विटामिन्स जो जिनको अलग अलग फूड के तहत जो है उनको हम लोग कर सकते हैं, जैसे सब्जियां हो जाती हैं, समझ रहे हैं ना, तो उसके सब्जियां हो गई, मिल्क हो गया, चाहे आपका एक तरीके से नॉनवेज फूड्स में जो आपका एग हो गया, और इसके अलावा जो मीट हो गया, समझ रहे हैं ना। तो उन सभी का कंजम्पशन जो है वो अगर प्रॉपरली किसी को अगर मान लीजिए कोई खाना चाहता है उसको अवेलेबल नहीं है, तो उससे क्या होता है, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो जाती है, ठीक है। तो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी पे गवर्नमेंट ध्यान दे रही है कि भाई खाना तो मिल रहा है लेकिन जो है न्यूट्रिएंट्स का अभाव है, खाने में एक तरीके से टाइप्स ऑफ फूड जो हैं वो उसका अभाव है, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ चावल खाए जा रहे हैं, ठीक है। तो उससे क्या होगा, कैलोरी तो मिलेगी लेकिन न्यूट्रिएंट्स का अभाव रह जाएगा। तो आज लोग हम उसी पर चर्चा करने वाले हैं। तो उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट जो न्यूट्रिएंट होता है तो विटामिन होता है। तो विटामिन जो है एक तरीके से वो आपको जो है अलग अलग सप्लीमेंट से लेना पड़ता है, अलग अलग फूड होते हैं उसके लिए। तो विटामिन जैसे आप लोग बचपन से पढ़ते भी होंगे और इसमें क्वेश्चन भी बनते हैं, जैसे विटामिन कौन कौन से विटामिन के अभाव से कौन कौन सी डिजीज होती है, ठीक है। तो उसी की एक लिस्ट है ये लगभग, तो ये आपको ध्यान में होनी चाहिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि विटामिन ए की एक तरीके से अभाव से नाइट ब्लाइंडनेस होता है, ठीक है। तो विटामिन ए जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट विटामिन है। जनरली जो साग सब्जी होती है उसमें होता है, मिल्क में होता है, एग में होता है, फिश में होता है, ठीक है। तो आपको ये सारी लिस्ट याद होनी चाहिए कि भाई कौन से डिजीज के कौन से विटामिन के अभाव से जो है कौन सा डिजीज हो सकता है, ठीक है।
विटामिन बी के कई प्रकार हैं, विटामिन बी के B one, B two, B six, B twelve, ठीक है, कई प्रकार हैं। तो विटामिन बी भी जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जैसे विटामिन बी वन, इसको थायमिन भी कहते हैं, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ये सब मेरे ख्याल से पूछा गया, डायरेक्टली पूछा गया पीसीएस में कि बी वन जो है इसको थायमिन कहते हैं क्या, इसके अभाव से कौन सा डिजीज होता है, तो बेरी बेरी हो जाता है, ठीक है। सिमिलरली बी टू जो है <clears throat> इसको राइबोफ्लेविन कहते हैं, ठीक। इसके इसके एक तरीके से उससे डिफिशियंसी से, इसकी कमी से क्या होता है, रिटार्ड रिटार्डेड ग्रोथ और बैड स्किन। इसके अलावा बी वन टू जो है <clears throat> वहाँ इसका नाम दिया है साइनो बेलामिन, तो इसके अभाव से एनीमिया होता है। एनीमिया कुछ नहीं होता है, जैसे ब्लड जो है, ब्लड में जैसे आरबीसी होता है, जैसे ऑक्सीजन सप्लाई जो टिश्यूज को टिश्यूज को जो ऑक्सीजन सप्लाई होता है एक तरीके से ब्लड में, वो कम हो जाता है। तो ऑक्सीजन सप्लाई जो है एक तरीके से कम हो जाता है, उससे क्या होता है, हीमोग्लोबिन लेवल भले कम हो जाता है, एक तरीके से क्या होता है, हमेशा थकावट महसूस होती है, चिड़चिड़ापन महसूस होता है, सरदर्द महसूस होता है। और ये एनीमिया वाला इशू है ये छोटे बच्चों में, और जो खासकर गर्ल्स होती हैं, जो गर्ल्स होती हैं, वुमेन होते हैं, चूँकि उनका मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, मंथली साइकिल होता है, उसमें भी चूँकि उनको उस, उसकी वजह से भी उनका हीमोग्लोबिन लेवल जो है वो कम होता है, तो वो वो भी एक रीजन है, ठीक है। और उनका एक तरीके से हीमोग्लोबिन एनीमिया जो है, ऐसा देखा गया कि ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट जो वुमेन है, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट जो वुमेन है वो जो है एनीमिया का शिकार है, समझ रहे हैं ना। तो ये इशूज है, ठीक है। इसके अलावा जो विटामिन सी है, एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, तो ये <clears throat> एक तरीके से जो है स्कर्वी, इसकी इसकी डिफिशियंसी से जो है स्कर्वी डिजीज होता है। तो इसमें बेसिकली जो भी साइट्रस फूड होते हैं वो इसके सोर्स होते हैं, जैसे संतरा हो गया, नींबू हो गया, ठीक है, तो वहाँ से जो है टमाटर टमाटर वगैरह हो गया, तो वहाँ से जो है विटामिन सी पा सकते हैं। तो अपने को जो है, जैसे हम लोग भी खाना खाते हैं तो अपने को सारे सप्लीमेंट्स जो हैं, चाहे वो सब्जियों के थ्रू या किसी न किसी फॉर्म में जो है आपको लेने चाहिए, ठीक है। विटामिन डी जो है <clears throat> इसमें रिकेट्स जनरली जो हड्डियाँ होती हैं, जो बोन्स होते हैं वो कमज़ोर होते हैं, ठीक है, और जो जॉइंट्स होते हैं वो कमज़ोर होते हैं। तो ये सारे के सारे डिजीज आपको पता होना चाहिए कि किनकी इनकी कमी से जो है कौन सी डिजीज होती है। और यहाँ पे जो भी इसका नाम दिया हुआ है, बी वन का थायमिन, बी टू का राइबोफ्लेविन, ये भी सभी आपको पता होने चाहिए। इसके अलावा <clears throat> जो कैल्शियम होता है, कैल्शियम का सोर्स जनरली मिल्क होता है, तो ये जो है एक तरीके से जो है ब्रिटल बोन्स, इसमें हड्डियाँ जो है कमज़ोर हो जाती हैं और एक तरीके से जो है ब्लीडिंग ज़्यादा होती है, मतलब कहीं भी कट लग गया तो ब्लीडिंग ज़्यादा होगी, ठीक है। इसके अलावा <clears throat> जो है विटामिन के दिया हुआ है, विटामिन के से भी एक्सेसिव ब्लीडिंग, मतलब होता है कि इसे हम लोग इसे कहीं भी कट लग जाता है किसी भी वजह से, तो क्या होता है अपने आप जो है थोड़े समय बाद जो है ब्लीडिंग रुक जाती है और घाव भर जाते हैं कुछ टाइम में। और किसी को विटामिन के का अभाव होगा तो ब्लड कोगुलेट एक तरीके से नहीं होगा, वहाँ ब्लड के क्लॉट नहीं होंगे, मतलब जो है ब्लीडिंग ज़्यादा होगी, समझ रहे हैं ना। तो विटामिन के के अभाव से ये हो सकता है, ठीक। इसके अलावा आपका कैल्शियम की वजह से दिया हुआ है फॉस्फोरस, तो फॉस्फोरस जो है ये मिनरल्स आ गए। अभी तक विटामिन चल रहे थे, vitamin A B C D, A B C D K, ठीक है, लेकिन यहाँ पे अब मिनरल्स चालू हो गए कि कौन सी मिनरल्स के अभाव से क्या होता है। तो कैल्शियम के अभाव से जो है ब्रिटल बोन्स, फॉस्फोरस, फॉस्फोरस के अभाव से एक तरीके से बैड टीथ एंड बोन्स, ठीक है।
इसके अलावा आयरन, आयरन के अभाव से जो है वो एनीमिया। एनीमिया के बारे में मैंने आपको बताया कि जो ब्लड में एक तरीके से जो एक ऑक्सीजन लेवल जो है टिश्यूज को, जो भी हम लोग के टिश्यूज को ऑक्सीजन लेवल का सप्लाई चाहिए लंग्स के थ्रू, वो एक तरीके से कम हो जाता है। आयोडीन, आयोडीन कमी से गाइटर, आपने देखा होगा या नहीं देखा होगा, जो गला होता है एक तरीके से, जो अपना नेक होता है गला, वो सामने की तरफ से काफ़ी ज़्यादा स्वेल कर जाता है, फूल जाता है, ठीक है। तो मैंने तो काफ़ी लोगों को देखा है ये, खासकर गाँव के एरिया में, जिनको शुरुआत में आयोडीन सप्लाई एक तरीके से नमक के फॉर्म में नहीं होता था, तो उनको ये बीमारियाँ होती थी। इसके अलावा कॉपर, तो कॉपर में एक तरीके से लो एपेटाइट, रिटार्डेड ग्रोथ, मतलब जो विकास होता है वो विकास नहीं हो पाएगा अगर ये सभी मिनरल्स जो है प्रॉपरली नहीं मिलेंगे, ठीक है। अब आइए जो अपना Short News है, जो एक तरीके से एनवायरनमेंट वाला हम लोग का पोर्शन चल रहा था, ठीक है। तो एनवायरनमेंट वाले पोर्शन में जो है अपना जो शुरुआत वाले जो भी टॉपिक्स थे वो कवर हो चुके थे, हम लोग Short News कवर करते हैं। तो ये पहला जो टॉपिक है नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, एक ये रिपोर्ट जारी किया गया, ठीक है। नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन एक रिपोर्ट जारी किया गया जो कि यूएनएफसीसी के द्वारा किया गया। अगर आपने कल वाला लेक्चर मेरा देखा होगा तो इसके बारे में मैंने थोड़ा सा आपको बताया भी था, डिटेल में बताया था कि जैसे जो अपना यूएनएफसीसी है, ठीक है, यूएनएफसीसी के बारे में उससे पहले मैंने आपको बताया था कल वाले लेक्चर में, यूनाइटेड नेशन जो कॉन्फ्रेंस एनवायरनमेंट डेवलपमेंट हुआ था, रियो समिट जो हुई थी, ठीक है, तो रियो समिट हुई थी 1992 में हुई थी, इसको एजेंडा 21 भी कहते हैं, ठीक है। तो एजेंडा 21 और कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 21 में कंफ्यूज नहीं होना है, इसको एजेंडा 21 भी कहते हैं। ये सभी जो है मैं बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इससे क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है, फिर से आ सकते हैं क्वेश्चन, तो इससे क्वेश्चन जो है भर भर के आते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। तो इस इसके तहत जो है तीन कन्वेंशन हुए थे। तीन कन्वेंशन में एक यूएनएफसीसी वाला हुआ था, United Nation Framework Convention on Climate Change, एक यूएनसीसीडी वाला हुआ था और एक यूएनसीबीडी वाला हुआ था, ठीक है। और ये तीन, इन तीनों को एक तरीके से जो है इनकी मीटिंग्स इंडिया में होल्ड हो चुकी हैं। अगर ये आपसे ऑप्शन में पूछ दे कि इंडिया होल्ड किया है इनकी मीटिंग्स, कॉन्फ्रेंस होल्ड किया, तो हाँ किया है, ठीक है। और यूएनसीबीडी में मैंने बताया था कि एक हुआ था नगोया प्रोटोकॉल इसके तहत और एक हुआ था कार्टागेना प्रोटोकॉल, ठीक है। तो ये सभी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। नगोया में जो है वो जेनेटिक रिसोर्सेज पर चर्चा हुई थी, ठीक है, जेनेटिक रिसोर्सेज पर, कार्टागेना में लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म पे ट्रांसफर पे, ठीक है। खैर अभी फिलहाल इन दोनों की चर्चा हमको अपने को नहीं करनी है, कभी आएगी न्यूज में तो हम लोग जरूर करेंगे और आएगा ही, अवश्य आएगा। यूएनएफसीसी के बारे में चर्चा करते हैं तो सी कॉप 25 21 जो हुआ था, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21, जो अपना पेरिस एग्रीमेंट है एक तरीके से 2015 में हुआ था, ठीक है। तो ये बार बार न्यूज में आता है। तो इसमें भाई सभी कंट्री जो, जो है वो जुटे थे और सभी ने अपने एक तरीके से क्या किया था कि भाई वादा किया था कि हम जो है अपना जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है, ग्रीन हाउस गैस एमिशन में जैसे मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, इसको हम लोग जो है कम करेंगे, ठीक है। इसके एमिशन को चाहे फैक्ट्री के थ्रू थ्रू हो, चाहे कहीं से भी हो, एग्रीकल्चरल एमिशन हो, जहाँ से भी हो, उसको कंट्रोल करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। सबने अपना अपना वादा किया। तो वही जो अपना कंट्रीब्यूशन एक तरीके से कम करने को कहा गया, उसी को कहा गया एनडीसी, नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, ठीक है। तो उसी को लेके जो है इसने रिपोर्ट जारी किया और इस रिपोर्ट में बेसिकली यही है कि भाई जो भी वादे किए गए हैं, ठीक है, वो उस लाइन में नहीं है कि भाई अपना गोल अचीव हो पाए। अपना गोल जो इन्होंने इन्होंने लिया था वो गोल था कि भाई 1.5 degree Celsius temperature pre industrial level से एंड ऑफ सेंचुरी। मतलब समझ लीजिए कि अभी 2023 शुरुआत हुई है, ठीक है, मतलब एक तरीके से जब ये खत्म होगा, मतलब जब दो, एक तरीके से जब ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी सेकेंड, अभी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी चल रहा है, अभी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी चल रहा है, जब ट्वेंटी सेकेंड सेंचुरी एक तरीके से आएगा, मतलब जब ये वाली सीरीज स्टार्ट होगी ट्वेंटी वन हंड्रेड, मतलब अभी फिलहाल इसमें सेवेंटी सेवन ईयर हैं, लगभग सेवेंटी सेवन ईयर हैं, तो भाई अपने को 77 साल बाद तक इस स्थिति में पहुंचना है कि जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो डेढ़ डिग्री सेल्सियस, 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा राइज नहीं होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। अच्छा, इसका मापदंड क्या है, कब से नहीं बढ़ना चाहिए? तो प्री इंडस्ट्रियल लेवल, मतलब जब इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हुआ था, समझ रहे हैं आप, इंडस्ट्रियलाइजेशन मान लीजिए कि एटीन सेंचुरी में शुरू हुआ था, लगभग लगभग 200 साल पहले, तो लगभग 200 साल पहले जो टेम्परेचर था तब से जो है डेढ़ डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। लेकिन अभी हाल में जो रिपो-, रिपोर्ट आए हैं वो डरावने हैं एक तरीके से, क्योंकि 0.1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है हर डिकेड, हर 10 साल पे बढ़ रहा है। अगर इस हिसाब से अगर टेम्परेचर बढ़ता रहा तो कुछ ही साल में जो है ये क्रॉस कर जाएगा, 1.5 डिग्री कुछ ही साल में क्रॉस कर जाएगा। लेकिन अपने को जो है लगभग लगभग जो है ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी सेकेंड सेंचुरी तक, ट्वेंटी सेकेंड सेंचुरी की शुरुआत तक अपने को ये रोक के रखना है। तो यही एक तरीके से समस्या है कि सभी कंट्री ने ये वादे किए लेकिन निभा नहीं पा रहे हैं, ठीक है। इसमें जो आपको फैक्ट पता क्या होना चाहिए, कॉप, जो कॉप है ये चूंकि U-, UNFCCC है, एक तरीके से ये बॉडी है, इसका हमेशा जो है कॉन्फ्रेंस होता रहता है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये साइन कब हुआ था, रियो समिट पे ही साइन हुआ था। तो यूएनएफसीसी के बारे में आपको ये जानकारियाँ पता होनी चाहिए कि साइन कब हुआ था, जब रियो समिट हुआ था उसी समय साइन हो गया था कि भाई ये, अ, क्या कहते हैं, क्लाइमेट चेंज पे एक बॉडी रहेगी 1992 में। लेकिन फोर्स में कब आया, 1994 में ये फोर्स में आया, ठीक है। इसके अलावा जो अपना पेरिस एग्रीमेंट है वो इसी के अंतर्गत है, ठीक। और जो इसका कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 1 हुआ था, सीओपी आप लोग सुनते होंगे, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 1, तो पहली एक तरीके से इसकी मीटिंग हुई थी वो 1995 में हुई थी। 1995 में फोर्स में आ गया, 1995 में आपसे पूछा जाए कि पहली मीटिंग कहाँ हुई थी, तो बर्लिन में हुई थी, बर्लिन जर्मनी में है, मेरे ख्याल से कैपिटल है, ठीक है। तो वहाँ पे हुई थी। और इसका सेक्रेटरिएट भी अगर पूछा जाए, इसका सेक्रेटरिएट कहाँ है, सबका हेडक्वार्टर एक तरीके से मान लीजिए, तो वो भी जर्मनी ही है, ठीक है। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए ठीक 3 साल बाद एक तरीके से कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी थर्ड जो हुआ था 1997 में, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आप लोग बार बार क्योटो प्रोटोकॉल का नाम सुनते होंगे, क्योटो प्रोटोकॉल का आप लोग नाम सुनते होंगे, तो ये कॉप थ्री में ही एक तरीके से क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था। इसमें था कि भाई ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कम करना है। क्या टारगेट रखा गया था, ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कम करना है, ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कम करना है, ये टारगेट रखा गया था कि इसको जो है डिक्रीज करना है, ठीक है। तो ग्रीन हाउस गैस में किन छः ग्रीन हाउस को इंक्लूड किया गया था, ग्रीन हाउस गैस में छः ग्रीन हाउस गैस को इंक्लूड किया गया था, जिसमें से सी ओ टू जो कि कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन, इसके अलावा नाइट्रस ऑक्साइड, इसके अलावा नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड का मेरे ख्याल से फॉर्मूला जो है एन टू ओ है शायद, ठीक है, N two O nitrous oxide, इसके अलावा आपका हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, जिसको एचएफसी कह लीजिए, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, परफ्लोरोकार्बन को आप पीएफसी कह लीजिए, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख दे रहा हूँ, ये आपका केमिकल फार्मूला नहीं है, ठीक है, ये इसे मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ। हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, परफ्लोरोकार्बन और सल्फर हेक्साफ्लोराइड, तो सल्फर हेक्साफ्लोराइड का मेरे ख्याल से एस एफ सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है ये छः केमिकल, ये छः गैसेज जो हैं इसमें आइडेंटिफाई किए गए कि भाई इनके एमिशन को जो है अपने को कंट्रोल करना है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में होना चाहिए। तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है डायरेक्टली अगर आपसे एग्जाम में पूछ दिया जाए कि क्योटो प्रोटोकॉल किस किस चीज़ के रिलेशन में है, तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है वो आपका ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कम करने के लिए एक तरीके से ये प्रोटोकॉल बना था, ठीक है। और क्योटो प्रोटोकॉल जो है ये 2005 में जो है फोर्स में आया था, 1997 में इसको लेके ये हुआ और 2005 में ये एक तरीके से फोर्स में आया था। इसके लेके और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे बताने को है, एक आप लोग दोहा अमेंडमेंट सुनते होंगे, दोहा अमेंडमेंट, तो इसको लेके ही जो है 2012 से लेके 2020 तक जो है इसी में जो है कुछ बदलाव करके दोहा अमेंडमेंट लाया गया था। तो दोहा अमेंडमेंट भी जो है आपको ध्यान रखना है कि ये क्योटो प्रोटोकॉल से ही रिलेटेड है, ठीक है, दोहा अमेंडमेंट, ठीक, दोहा अमेंडमेंट। तो ये सारे पॉइंट्स जो हैं आपको पता होने चाहिए। और पेरिस एग्रीमेंट के बारे में मैंने आपको बता ही दिया क्या है नहीं है, ठीक। इसके अलावा वो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की बात हो रही थी, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के बारे में आपको दो तीन जो हैं हाल में कहाँ पे हुए हैं वो पता होना चाहिए। तो कॉप ट्वेंटी फाइव से उठा लीजिए, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी ट्वेंटी फाइव, ये कब हुआ था? ये दो हज़ार उन्नीस में हुआ था। तो ये पीसीएस वाले पूछ सकते हैं आपसे कि भाई ये कॉप जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है ये कब हुआ था, तो ये मैड्रिड, मैड्रिड सिटी है स्पेन में, दो हज़ार उन्नीस में वहाँ पे हुआ था, स्पेन मान, मान लीजिए, ठीक है। कॉप ट्वेंटी फाइव, कॉप ट्वेंटी सिक्स, तो कॉप ट्वेंटी सिक्स के बारे में जो आपको पता होना चाहिए, कॉप ट्वेंटी सिक्स कहाँ हुआ था? दो हज़ार बीस में हुआ था, ठीक है। तो कॉप ट्वेंटी सिक्स जो है वो ग्लासगो, ग्लासगो स्कॉटलैंड, तो ग्लासगो एक तरीके से है, ये स्कॉटलैंड की सिटी है और ये वहाँ पे हुआ था, ठीक है। तो ग्लासगो स्कॉटलैंड यूके के बगल में है, यूनाइटेड किंगडम के बगल में, ठीक है। इसके अलावा कॉप, कॉप ट्वेंटी सेवन, तो कॉप ट्वेंटी सेवन जो है ये पता होना चाहिए दो हज़ार इक्कीस में हुआ था। कब हुआ था? दो हज़ार इक्कीस में हुआ था। ये सब यूएनएफसीसी की कॉन्फ्रेंस हुई थी, United Nation Framework Convention on Climate Change, इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो ये आपका हुआ था शर्म एल शेख, ठीक है। शायद कोई एक बीच में छूट रहा है, मेरे ख्याल से दो हज़ार बाईस में शर्म एल शेख पे हुआ था, अभी हाल में जो हुआ था ये दो हज़ार बाईस का है शायद, ठीक है। तो ये जो है आपका शर्म अल शेख जो है इजिप्ट में, ये जो है दो हज़ार बीस में हुआ था, ये इक्कीस में हुआ था, ये बाईस में हुआ था। तो ये शर्म अल शेख शायद हाल में हुआ था, जहाँ पर एनवायरनमेंट मिनिस्टर जो हैं वो पार्टिसिपेट किए थे। तो ये शर्म अल शेख जो है इजिप्ट की सिटी है, ठीक है। तो इजिप्ट कहाँ पे है आपको वर्ल्ड वर्ल्ड मैप पे जाके देखिए कि इजिप्ट जो है कौन से कॉन्टिनेंट में है, एशिया में है, अफ्रीका में है, कहाँ है, ठीक है। ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, ठीक। इसके अलावा COP twenty eight, conference of party twenty eight जो हाल में अब होने वाला है, मेरे ख्याल से ये यूएई में है, दो हज़ार तेईस में यूएई में होगा, ठीक है, दो हज़ार तेईस में यूएई में होगा। तो ये सारे पॉइंट्स जो है आपको पता होना चाहिए कि रिसेंट कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज कहाँ कहाँ पे हुई। तो एक साल बाद का, मान लीजिए अभी दो हज़ार तेईस है तो दो हज़ार बाईस का कहाँ हुआ, दो हज़ार इक्कीस का कहाँ हुआ, ये आपको पता होना चाहिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक। अब आइए अब आइए नेक्स्ट टॉपिक पे, एमिशन गैप रिपोर्ट, ठीक। तो एमिशन गैप रिपोर्ट जो है इसमें क्या है, तो ये सारे के सारे रिपोर्ट जो है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बार बार मैं बोलता रहता हूँ कि जो ये रिपोर्ट होते हैं उसका पूछा जा सकता है कि भाई ये कौन सा ऑर्गेनाइजेशन लॉन्च की है ये रिपोर्ट। तो एमिशन गैप रिपोर्ट जो है ये लॉन्च किया गया है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, ठीक है। तो अब यूएनईपी भी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है यूएनईपी, ठीक। तो यूएनईपी के बारे में आपको थोड़ा सा बता दें कि यूएनईपी क्या है। जैसे यूएनईपी हम लोग पाँच जून को मनाते हैं, पर्यावरण दिवस जो मनाते हैं, एनवायरनमेंट डे जो हम लोग मनाते हैं, तो पाँच जून को ये एस्टेब्लिश हुआ था। तो फाइव जून 1972 को ये एस्टेब्लिश हुआ था यूएनईपी। इसका हेडक्वार्टर जो है वो नैरोबी केन्या, ठीक है। तो नैरोबी केन्या जो है ये इसका हेडक्वार्टर है, ये आपको पता होना चाहिए। जितने भी इंपॉर्टेंट बॉडी हैं सबका हेडक्वार्टर जरूर ध्यान रखा करें क्योंकि पूछे जाते हैं डायरेक्टली क्वेश्चन। इसे कई कई इंपॉर्टेंट रिपोर्ट जो है, कई इंपॉर्टेंट रिपोर्ट ये जारी करती है, जिसमें से कुछ आपको पता होना चाहिए। जैसे एमिशन गैप रिपोर्ट है, तो एमिशन एमिशन गैप रिपोर्ट, ठीक है। तो एमिशन गैप रिपोर्ट ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा ये जारी करती है एडेप्टेशन गैप रिपोर्ट। एडेप्टेशन मतलब कोई कंट्री अगर <coughs> कुछ टारगेट ली है, कुछ टारगेट ली है कि भाई एमिशन कम करेंगे, उसमें क्या कमियां रह जा रही हैं, आई थिंक उससे रिलेटेड ये रिपोर्ट है एडेप्टेशन गैप गैप रिपोर्ट। इसके अलावा जो इसका एक तरीके से रिपोर्ट है वो है आपका ग्लोबल एनवायरनमेंट आउटलुक, ठीक है। तो आपसे एग्जाम में पूछ दिया कि भाई ग्लोबल एनवायरनमेंट आउटलुक जो है ये कौन से ऑर्गेनाइजेशन लॉन्च करती है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि यूएनईपी जो है ये लॉन्च करती है। इसके अलावा इसके अलावा एक और रिपोर्ट जारी करती है frontiers invest into healthy report, ठीक है। तो ये भी इस, इसी का रिपोर्ट है, ठीक है। इसके अलावा ये कुछ कैंपेन जो है, कुछ कैंपेन भी जो है ये चलाती रहती है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड कैंपेन, आप समझ रहे हैं, लोगों को जागरूक करने के लिए जो है कुछ कैंपेनिंग ये भी करती है। जैसे बीट पॉल्यूशन, भाई पॉल्यूशन कम करें, ठीक है, उससे अपने एनवायरनमेंट को खतरा है। तो ये अगर कैंपेन आपसे पूछ दे एग्जाम में कि भाई बीट पॉल्यूशन कैंपेन कौन से ऑर्गेनाइजेशन चलाती है, तो यूएनईपी चलाती है। इसके अलावा जो है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो है, चूँकि हम लोग धड़ल्ले से मनाते हैं, धूमधाम से मनाते हैं, उस दिन हर जगह सभी फोटो एक तरीके से डालते हैं अपने सोशल मीडिया पे कि भाई हमने पौधे लगाए, ठीक है। उसके बाद भले पौधे का केयर नहीं करते हैं, तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो है ये लगाते हैं। उसके बाद वाइल्ड फॉर लाइफ, ठीक है, तो वाइल्ड फॉर लाइफ जो है ये भी एक तरीके से इसी का कैंपेन है, ठीक है। तो ये सभी के सभी पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए कि भाई कौन सी रिपोर्ट जारी करती है, कौन सी कैंपेनिंग करती है, ठीक है। अब एमिशन गैप रिपोर्ट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ दिख रहे हैं कि सबसे पहले जो हर कंट्री जो है अपना एक तरीके से टारगेट लिया है, जैसे पेरिस एग्रीमेंट जैसे मैं चर्चा किया उसमें यही टारगेट लिया गया है कि भाई दो डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर जो है ये अपने को कम रखा रखना है और अगर हो सके तो 1.5 डिग्री के अंतर्गत रखना है सेंचुरी के अंत तक, मतलब जब इक्कीसवीं सेंचुरी खत्म होगी और बाईसवीं शुरू होगी, ठीक है, तब तक अपने को इतना कम से कम कंट्रोल रखना है, ठीक।
लेकिन इसमें जो गैप एक तरीके से देखा गया कि भाई कंट्रीज आर ऑफ ट्रैक, मतलब ट्रैक पे नहीं है, जो भी उन्होंने गोल लिया है उस ट्रैक पे नहीं है अचीव करने के, ये ऐसा देखा गया है, ठीक। अब इसमें देखिए कितना एक तरीके से गैप है और इनइक्वालिटी है, ये आप ध्यान से देखिए कि जो बॉटम 50% हाउस होल्ड है, मतलब जो गरीब जनता एक तरीके से है, ठीक है, उनका कंट्रीब्यूशन जो है ग्रीन हाउस गैस एमिशन में, जो भी ग्रीन हाउस गैस एमिट होता है, और हम लोग परसेंटेज वाइज निकालें तो जो टॉप 50, जो ग्लो, जो बॉटम 50% है, मतलब जो बॉटम 50 से नीचे नीचे तबके के जो 50% है, इकोनॉमिकली आप समझ लीजिए, उनका 12% योगदान ही है एमिशन में, ठीक है। तो एमिशन में योगदान कोई अच्छी बात नहीं है, लेकिन अगर हम लोग परसेंटेज वाइज देखें तो 12% ही योगदान है। लेकिन टॉप के 1%, मेरे ख्याल से इसमें इंडस्ट्रियलिस्ट आ जाएंगे, बिजनेसमैन आ जाएंगे, सभी आ जाएंगे। तो टॉप के 1% को अगर हम लोग काउंट करें तो उसमें 17% जो है वो एमिशन करते हैं। तो मतलब टॉप के 1% जो है 17% एमिशन को आप समझ लीजिए पॉल्यूशन, ठीक है। तो 17% ग्रीन हाउस गैस एमिशन करते हैं और जो बॉटम के 50% हैं वो सिर्फ 12% करते हैं। तो एक बहुत बड़ी इनइक्वालिटी जो है यहाँ पे देखी जा रही है, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा एक पॉइंट जो आपको बताने को है वो ये है कि भाई इंडिया का एक तरीके से रैंकिंग क्या रहा, ठीक है। तो ये आपको रैंकिंग पता होना चाहिए कि इंडिया तीसरे नंबर पे है ग्रीन हाउस गैस एमिशन में। सबसे टॉप पे चाइना है, सेकेंड नंबर पे यूएसए है और तीसरे नंबर पे इंडिया है, ठीक है। तो ये कम से कम टॉप के 3 कंट्री आपको याद होना चाहिए, अगर हो सके तो 5 याद कर लीजिएगा। इसके बाद यूरोपियन यूनियन है और उसके बाद इंडोनेशिया है। तो यूरोपियन यूनियन जो है इसमें तो कई मेंबर्स आ जाते हैं यूरोप के, ठीक है, मेरे ख्याल से 27 है। तो ये सभी जो हैं इसका रैंकिंग निकाला गया 1 2 3, ये total green house gas emission है, टोटल मतलब एक कंट्री जो है कितना ग्रीन हाउस गैस एमिशन करती है, ठीक है। लेकिन जब पर कैपिटा आया, मतलब एक व्यक्ति पर जावा या एवरेज निकाला गया कि भाई पर कैपिटा निकाला गया कि भाई एक व्यक्ति कितना एमिट करता है पर ईयर, तो उसमें अलग ही डाटा देखने को मिला, उसमें जो है अलग डाटा देखने को मिला। जब वर्ल्ड एवरेज निकाला गया पर कैपिटा का, वर्ल्ड एवरेज पर कैपिटा का निकाला गया, मतलब एक व्यक्ति द्वारा दुनिया में दुनिया का एवरेज निकाला गया तो 6.3 टन आया, कि एक तरीके से 6.3 ton of CO2 equivalent, तो 6.3 टन ऑफ CO2 equivalent, ठीक है, इतना ग्रीन हाउस गैस एमिशन करती है, वर्ल्ड का एवरेज है। लेकिन पर कैपिटा जब इंडिया का देखा गया तो इंडिया का पर कैपिटा जो है वो काफ़ी कम है, जो कि 2.4 टन CO2 equivalent है, 2.4 टन CO2 equivalent है। तो आप यहाँ से समझ सकते हैं कि इंडिया पर कैपिटा तो काफ़ी कम है, मतलब कि पर व्यक्ति जो है एमिशन कम है, लेकिन जब चूंकि यहाँ का पॉल्यूशन ही काफ़ी ज़्यादा है, सॉरी पॉपुलेशन ही काफ़ी ज़्यादा है यहाँ का, तो इतने सारे पॉपुलेशन होने की वजह से जो है टोटल जब अमाउंट आता है तो टोटल अमाउंट जो है एक तरीके से ज़्यादा हो जाता है, समझ रहे हैं ना। तो पर कैपिटा इंडिया का कम है तो ये एक अच्छी बात है, टोटल एमिशन भी इंडिया का कम कर लिया तो और अच्छी बात है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स जो है आपको पता होने चाहिए।
इसके अलावा इसके अलावा इसमें बहुत कुछ तो नहीं है बताने को, ठीक है। तो ये आप समझ गए, आपको ये जो है सारे के सारे जो हैं ये पता होना चाहिए कि भाई रैंकिंग जो है ग्रीन हाउस गैस एमिशन आपसे पूछ दिया जाए कि इंडिया की क्या रैंकिंग है, तो थर्ड है, और टॉप नंबर पे कौन सा है, चाइना है। चाइना सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस एमिशन करता है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स जो हैं आपको पता होने चाहिए। अब जो अगला जो पॉइंट टॉपिक है वो है basically coldest year of the rest of their lives report, ठीक। तो ये यूनिसेफ ने, यूनिसेफ जो है एक तरीके से जो चाइल्ड होते हैं, जो चिल्ड्रंस होते हैं, उनके वेलफेयर पे एक ऑर्गेनाइजेशन हुआ था। होता क्या था, जब वर्ल्ड वॉर टू जब ख़त्म हुआ था, तो वर्ल्ड वॉर टू जब ख़त्म हुआ था तो उस समय जो है जैसे 1946 में ये स्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। तो 1946 में इसका अलग ही नाम था, इंटरनेशनल चिल्ड्रन इमरजेंसी एक तरीके से फंड कहते थे, फंड था। तो उस समय 1946 में स्टेब्लिश हुआ था। तो बाद में जो है ये ट्रांसफॉर्म हो गया 1953 में जो है ये यूनाइटेड नेशन का पार्ट बना। 1953 में यूनाइटेड नेशन का ये पार्ट बना था। लेकिन आपसे पूछे कि स्टेब्लिश कब हुआ था, तो 1946 में हुआ था। उस समय इसका अलग था काम। वो जब वर्ल्ड वॉर टू में जो भी एक तरीके से जो पेरेंट्स अपने खो बैठे थे, ऐसे बच्चे और फंड बच्चे, अनाथ बच्चे थे, तो उनके वेलफेयर के लिए, तो एक तरीके से बाद में जो इसका एक रोल हुआ, जो अभी यूनिसेफ का फिलहाल अभी क्या रोल है, तो ये जो है ये एक तरीके से हेल्थ में, बच्चों के हेल्थ में, मतलब children children health children health तो हेल्थ देखती है, एजुकेशन देखती है, ठीक है, उनका न्यूट्रिशन देखती है। इसके अलावा जो आपका वेलफेयर है, जो भी चिल्ड्रन से रिलेटेड वेलफेयर है, उसमें जो है यूनिसेफ का एक तरीके से योगदान है। तो इसने जो स्टडी किया, यूनिसेफ ने जो ये रिपोर्ट है, ये रिपोर्ट आपको पता होना चाहिए। मैं बार बार बोलता हूँ कि जो भी ये रिपोर्ट आते हैं वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि भाई ये रिपोर्ट किसने जारी किया, तो यूनिसेफ ने किया, ये आपको ध्यान होना चाहिए। आप नोट्स, रिपोर्ट का एक अलग से नोट्स ही बना लें, ठीक है, या तो एक ऐसा शॉर्ट नोट बनाएं जिसमें जो भी इस तरह के शॉर्ट टॉपिक्स हैं, चाहे <clears throat> जो भी मैंने फर्स्ट टॉपिक कवर करता हूँ उसके लिए अलग एक जो है कॉपी बना लें, ताकि सारे के सारे शॉर्ट टॉपिक्स आपके पास एक जगह कंपाइल होके आपके पास रहें, ठीक है, ताकि आप जो है तुरंत Revision कर सकें शॉर्ट नोट्स का, ठीक। तो इसमें देखा कि जो हीट वेव होते हैं, हीट वेव समझ रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, तो आप लोग हीट वेव समझ में आता होगा जब आप गर्मी आती होगी, और खासकर नॉर्थर्न इंडिया में जो रहते हैं वो वो जो है वो जब जून जुलाई का महीना चलता है, जब फोर्टी के अराउंड जो टेम्परेचर जाता है तो पता चलता है हीट वेव क्या होता है, ठीक है। तो समझ लीजिए ऐसे हीट वेव में जो है, जो एक तरीके से ऐसे बच्चे जिनके पास प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, बच्चे हैं वो, उनके घर उनके घर नहीं है ठीक से, या उनके पेरेंट्स नहीं है, ऐसे ढेर सारे बच्चे होंगे, ठीक है। तो उनको किस प्रकार से जो है फीलिंग होती है, जिनके पास पंखे नहीं होंगे, जिनके पास एसी नहीं होगा, कूलर नहीं होगा, तो उसको लेके एक तरीके से स्टडी की गई कि भाई इतने बच्चे six hundred twenty four million मतलब हो गया लगभग सिक्सटी टू करोड़, तो सिक्सटी टू करोड़ ऐसे बच्चे हैं जिनको बहुत ही एक तरीके से फेस करना पड़ता है हीट वेव, ठीक है, जिनके पास प्रॉपर फैसिलिटी नहीं है तो उससे डील कर पाएँ, ठीक।
तो एक तरीके से आपको ये पॉइंट पता होना चाहिए। यूनिसेफ के बारे में मैंने आपको बताया कि भाई ये हेल्थ, एजुकेशन और न्यूट्रिशन देखती है, ठीक, और बच्चों के राइट्स के बारे में भी ध्यान देती है। और इसका हेडक्वार्टर आपको पता होना चाहिए कि न्यूयॉर्क में है। हेडक्वार्टर तो बिल्कुल ध्यान रखा कीजिए, एक लिस्ट ही बना लीजिए हेडक्वार्टर की कि कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, उसका हेडक्वार्टर का क्या है। और यूनिसेफ ने चूँकि अच्छा काम करती है, बच्चों को, बच्चों का ध्यान रखती है, तो इसको एक तरीके से नोबेल पीस प्राइज भी मिला हुआ है। तो नोबेल पीस प्राइज भी जो है, नोबेल पीस प्राइज इसको मिल चुका है। तो नोबेल पीस प्राइज किसी ऑर्गेनाइजेशन को भी मिल सकता है, तो इसको मिल चुका है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। Next is state of climate action report 2022। तो state of climate action report जो है, ये ऑर्गेनाइजेशन का नाम दिया हुआ है क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर। ये तरीके से इंडिपेंडेंट बॉडी है और ये United Nation high level climate change champions और World Resource Institute. World Resource Institute काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है, इसका बार बार जो है न्यूज में नाम आता रहता है, चाहे किसी रिपोर्ट को लेके। तो इसने रिपोर्ट जारी किया है स्टेट ऑफ क्लाइमेट एक्शन, नाम से पता चल रहा है भाई क्लाइमेट से रिलेटेड जो है कुछ <clears throat> एक तरीके से डाटा दिया। तो वही बात है, फिर से बात जो है घूम फिर के वहीं पे आ रही है, जो global gap in climate action, भाई जो एक तरीके से टारगेट तो ले लेती है सारी कंट्री, जैसे पेरिस एग्रीमेंट हुआ, एजेंडा 21 हुआ, अर्थ समिट हुआ, <clears throat> चाहे क्योटो प्रोटोकॉल हुआ, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ, दोहा अमेंडमेंट हुआ, तो कोई कोई भी समिट होता है इसमें सभी कंट्री टारगेट लेती है, क्योंकि जनरली ज़्यादातर कमी जो एक तरीके से समिट होते हैं वो नॉन बाइंडिंग होती है, कोई बाइंडिंग नहीं होती है कि भाई तुमको इतना करना है या नहीं करना है, वॉलंटरीली होता है कि भाई हम करेंगे, ठीक है, थोड़ा बहुत दबाव होता है तो वो अचीव नहीं करती हैं, समझ रहे हैं ना, जब तक बहुत ज़्यादा बाइंडिंग नहीं हो वो तो अचीव नहीं करती है कोई भी कंट्री अपने टारगेट को। तो उसी को लेके बेसिकली ये रिपोर्ट है और इस ये आपको रिपोर्ट का नाम पता होना चाहिए, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन जारी की है ये आपको पता होना चाहिए। और इसके अलावा जो अभी मैंने ऊपर बात कर रहा था, जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन, जिसमें सबसे पहले चाइना था, उसके बाद आपका यूएस था, इंडिया था, चाइना था, यूएस था, इंडिया था, इसकी जो मैं बात कर रहा था, ठीक है। तो इसमें ग्लोबली निकाला गया कि ग्लोबली टोटल जो एक तरीके से CO green house gas emission कितना है ग्लोबली, ये ग्लोबली डाटा है, ये 2019 का डाटा है कि कितना ग्रीन हाउस गैस एमिशन होता है। तो यहाँ गीगा टन में दिया हुआ है, गीगा जो है ये nine to ten power nine, ten to power nine समझ लीजिए इतना टन, ठीक है। तो ten to power nine ton of C O two equivalent, एक गीगा है और एक मेगा है, कंफ्यूज मत होइएगा, मेगा टेन टू पावर सिक्स होता है, ठीक है। तो एक गीगा में जो है वो यूनिट है एक तरीके से, इक्वल टू टेन पावर थ्री, मतलब थाउजेंड मेगा हो जाएगा, ठीक है। तो थाउजेंड मेगा हो जाएगा, ये आप ध्यान रखिएगा, आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए सब चीज़ों के लिए, ठीक है, बेसिक मैथमेटिक्स है। तो क्लाइमेट ट्रांस, हाँ, तो इसके बारे में बता रहा था कि भाई ये जो है क्लाइमेट एक्शन रिपोर्ट जो है ये जारी किया है, ठीक है। और इसमें जो है क्लाइमेट को लेके जो भी एक तरीके से गैप है अचीवमेंट में उसको लेके है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बताया वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है, इसके बारे में जो है आपको पता होना चाहिए कि वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट, तो आप लोग जो है न्यूज में एक पढ़ते होंगे, एक रिपोर्ट आता है ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, हमेशा आता है कि जो भी फॉरेस्ट है एक तरीके से दुनिया में उसका एक तरीके से घट रहा है, बढ़ रहा है, क्या परसेंटेज घट रहा है, क्या बढ़ रहा है, ठीक है, उसका क्या इफेक्ट होगा। तो ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच जो है ये वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट ही जारी करता है, तो आप नोट डाउन कर लीजिएगा कि वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट जो है वो ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच जारी करता है।
और इसके हिसाब के इसके इसके इसका एक डाटा कहता है कि 2000 से 2018 के बीच में 2000 से 2018 के बीच में जो है वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट ने डाटा जारी किया कि भाई इंडिया का इंडिया का इंडिया के बारे में जारी किया, ठीक है। तो इंडिया का 1.6 मिलियन हेक्टेयर, तो 1.6 मिलियन हेक्टेयर इतना ट्री कवर, इतना जो है ट्री कवर जो है इंडिया ने खो दिया, ठीक है, डिफॉरेस्टेशन की वजह से। तो ये इसका डाटा है वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट का। और इसके बारे में आपको जो वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये इस्टेब्लिश हुआ था 1982 में। तो जनरली कभी यूपीएससी का दिमाग घूमता है तो भाई कुछ भी पूछ देता है, ठीक है। तो 1982 में इस्टेब्लिश हुआ था। हेडक्वार्टर जो है वो <clears throat> वाशिंगटन है, ठीक है। तो हेडक्वार्टर जो है वाशिंगटन है, तो वाशिंगटन इसका हेडक्वार्टर है यूएस, ठीक है। वाशिंगटन इसका हेडक्वार्टर है। और इसका रिपोर्ट मैंने आपको बता दिया कि ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच काफ़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। और एक और रिपोर्ट जो है वो ये जारी करती है, वो है वर्ल्ड रिसोर्स रिपोर्ट, ठीक है। तो वर्ल्ड रिसोर्स रिपोर्ट जो है ये भी ये जारी करती है, तो वर्ल्ड रिसोर्स रिपोर्ट, ठीक। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, दोनों रिपोर्ट आप ध्यान में रखिएगा, वर्ल्ड रिसोर्स रिपोर्ट और ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच रिपोर्ट, ये दोनों के दोनों जो है ये वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट जारी करती है। तो कोई भी आपको ऐसे इंपॉर्टेंट बॉडी मिले ना तो आप सिर्फ ऊपर ऊपर मत निकल जाए कीजिए, उसके बारे में जो है थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करके कहीं नोट डाउन कर लिया कीजिए, क्योंकि क्वेश्चन जो है कहीं से भी बन सकता है। और ये सारे के सारे फैक्ट्स हैं, या तो आपको आते हैं या तो नहीं आते हैं, आप वहाँ पे तुक्का नहीं मार सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा climate transparency report, climate transparency report जो है आज सारे के सारे रिपोर्ट ही आ रहे हैं, ठीक है। तो ये रिपोर्ट जो है जारी किया गया है, ठीक है। तो इसमें क्लाइमेट एक तरीके से परफॉर्मेंस देखा गया जो जी ट्वेंटी कंट्रीज हैं। अब देखिए फिर से जी ट्वेंटी कंट्रीज आ गई, ठीक है। तो जो जी ट्वेंटी कंट्रीज हैं इसमें मेरे ख्याल से नाइनटीन कंट्रीज हैं और यूरोपियन यूनियन है, ठीक है। तो उनका एक तरीके से जो है ये चेक किया गया, उनका चेक किया गया। तो आपको जो है ये सारे के सारे जी ट्वेंटी कंट्रीज जो भी हैं, इसमें जी ट्वेंटी में जो भी कंट्रीज आती हैं उनका नाम आपको पता होना चाहिए। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है भाई ये कंट्री जो है वो जी ट्वेंटी कंट्री है या नहीं है, ठीक है। <clears throat> तो मुझे पता है कि सब सबको आप लोग भी आलसी वगैरह होते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नाम लिख ही दे रहा हूँ, हो सके तो नोट डाउन कर ही लीजिएगा, ठीक है। तो अर्जेंटीना, मैक्सिको, ठीक है, अर्जेंटीना, मैक्सिको, इसके अलावा आपका जो है आपका ब्राज़ील, ठीक है। तो ब्राज़ील जो है मेरे ख्याल से साउथ अमेरिका का कंट्री है, ठीक। अर्जेंटीना में शायद साउथ अमेरिका का ही कंट्री है। इसके अलावा कनाडा, कनाडा जो है बिल्कुल नॉर्थ अमेरिका के पास में है कनाडा, ठीक है, कनाडा, पंजाबी लोग कनाडा बोलते हैं। इसके अलावा चाइना, ठीक। इसके अलावा यूरोपियन यूनियन, तो यूरोपियन यूनियन में कई कंट्रीज आ जाती हैं, ठीक है। इसके अलावा जर्मनी, ठीक है, जर्मनी, इसके अलावा फ्रांस, ठीक, यूनाइटेड किंगडम, फिर इटली, ठीक, और इसके अलावा रसिया, ठीक, इसके अलावा यूएस, यूएस, ठीक, इसके अलावा इंडिया तो अपना है ही, इंडिया जी ट्वेंटी का मेंबर है, ये आपको पता ही होगा। इंडोनेशिया, Indonesia, Japan, Japan, South Korea, South Korea, ठीक, और ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक, इसके अलावा साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका और टर्की, टर्की, सऊदी अरबिया। तो आप कुछ ऐसा निमोनिक्स बना लीजिएगा याद करने के लिए, ठीक है। तो आपको ये एक बार ध्यान होना चाहिए, ठीक है। आप चाहे तो इसको एक साथ भी कर सकते हैं, जैसे अर्जेंटीना है, मेक्सिको है, ठीक है, अर्जेंटीना, मेक्सिको और इसके अलावा जो अपना कनाडा है, ठीक है, और ये सभी नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के अंतर्गत आ जाएंगे, इसलिए इसको एक साथ कर सकते हैं। इसके अलावा जो यूएनएससी के पांच मेंबर आपको याद ही होंगे कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के जो पांच मेंबर हैं, चाइना हो गया, क्या कहते हैं फ्रांस हो गया, यूनाइटेड किंगडम हो गया, रसिया हो गया, यूएस हो गया। तो इन पांचों को आप एक साथ याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो इन पांचों को याद कर लीजिएगा। और जो वो क्या कहते हैं, मैंने आपको बताया कि नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका वाली कंट्री आती है, इसके अलावा यूरोपियन यूनियन आपको याद होना चाहिए, ब्राजील। तो इन चारों को जो है ये नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका वाली कंट्री हो गई। इसके अलावा जो है ये आपका पांच जो है यूएनएससी मेंबर हो गया। इसके अलावा यूरोप से जो है जर्मनी और इटली, तो यूरोप से आपको जर्मनी इटली याद रखना है, यूरोपियन यूनियन याद रखना है, ठीक है। अब आइए एशिया में, तो एशिया में आपको इंडिया, इंडोनेशिया, जापान, ठीक है, जापान, साउथ कोरिया, ठीक है, साउथ कोरिया, ऑस्ट्रेलिया जो है वो साउथ कोरिया के एक तरीके से साउथ, साउथ कोरिया तो सर ऊपर चला जाएगा, ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल नीचे है, और साउथ अफ्रीका, मतलब आप देख लीजिएगा कैसे इसको याद करें, लेकिन ध्यान रहे आपको, ठीक है। तो ये, ये क्या सॉरी मिट गया, तो ध्यान रहे आपको ये जी ट्वेंटी में जो कंट्रीज हैं ये आपको ध्यान में रहने चाहिए, इससे क्वेश्चन जो है डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं, खासकर पीसीएस में, ठीक। तो, तो आगे बढ़ते हैं, जो नेक्स्ट टॉपिक है ये क्लाइमेट, सॉरी, तो क्लाइमेट ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट जो है एक तरीके से इसने जारी किया गया जी ट्वेंटी कंट्री के लिए। तो जी ट्वेंटी कंट्री का देखा गया कि भाई जो भी एक तरीके से 75% एमिशन है, ग्रीन हाउस गैस एमिशन की बात चल ही रही है, तो इसमें जो 75% है तो थ्री बाई फोर्थ एमिशन जो है, जो थ्री बाई फोर्थ एमिशन है वो जी ट्वेंटी कंट्रीज कर रही हैं। मतलब सिर्फ ये 20 देश, वैसे तो दुनिया में लगभग लगभग 200 कंट्री हैं, ठीक है, छोटे बड़े अगर सबको मिला दिया जाए तो लगभग लगभग, अगर सिर्फ जी ट्वेंटी की बात की जाए, सिर्फ ऐसे 20 कंट्री और यूरोपियन यूनियन मान लीजिए 40 कंट्री, ठीक है, तो एक तरीके से जो है थ्री बाई फोर्थ जो है, थ्री बाई फोर्थ एक तरीके से ये एमिशन कर रही है, ठीक। तो समझ सकते हैं कि ये मतलब बहुत ही एक तरीके से ज़्यादा एमिशन कर रही हैं, और ये डेवलपिंग प्रोसेस में जो है वो इंडस्ट्रियलाइजेशन थ्रू एमिशन होगा, लेकिन अपने को कंट्रोल करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहीं पे है कि भाई six G twenty member including India, तो इंडिया ने जो है ग्लोबल मीथेन प्लेज, कि मीथेन एमिशन को कम करना इंडिया ने साइन नहीं किया है, इंडिया ने साइन नहीं किया है, ठीक है।
इसके अलावा India lost five four five point four percent of GDP, क्योंकि जब भी इस तरह की समस्या आती है, ठीक है, जैसे ग्लोबल वार्मिंग हुआ या कुछ भी हुआ, तो उससे क्या होता है, पहले तो प्रोडक्टिविटी कम होती है। आप लोग ज़्यादा ज़्यादा गर्मी हो गई, ज़्यादा ठंडी हो गई, आप लोग पढ़ाई करेंगे या नहीं करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे, मैं तो नहीं करूँगा। जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, बहुत ज़्यादा ठंड होती है, तो ठंड में मस्त जो है रजाई तान के आदमी को सोने का मन करता है। तो बेसिकली वही है, प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है, सबसे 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 बड़ी बात यह है। दूसरी बात जो है, अगर कुछ क्लाइमेट चेंज वाला इवेंट अगर हुआ, समझ रहे हैं ना, तो उससे एग्रीकल्चर तो प्रभावित होता ही है, समझ रहे हैं ना। मानसून अगर आया तो मानसून अगर आया तो फिर सिंपल सी बात है कि अगर मानसून में वेरिएबिलिटी आई, समझ रहे हैं ना, बारिश कहीं पे हो रहा है कहीं पे नहीं हो रहा है। जैसे इसी बार ईस्टर्न यूपी का देखा गया जो 2022 में है कि भाई बारिश बहुत लेट से हुई, तो जो क्रॉपिंग सीजन में शुरुआत में जो सोइंग वाला सीजन होता है, जब शुरुआत में जो है पानी की आवश्यकता पड़ती है, उस समय पानी ही नहीं था किसानों के पास, बारिश हो ही नहीं रही थी, इरिगेशन फैसिलिटी अगर नहीं है तो फिर समस्या तो आएगी ही। इसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग, तो सारे के सारे जो हैं एक तरीके से एक्टिविटी प्रभावित हो जाती है। तो जीडीपी क्या है, जीडीपी पे असर पड़ता है, समझ रहे हैं, जीडीपी पे असर पड़ता है। तो एक ये पॉइंट है। तो इस टॉपिक में यही था कि भाई जो जी ट्वेंटी कंट्री है उनका क्लाइमेट जो है टारगेट है वो अचीव नहीं हो पा रहा है, ठीक। Next is world energy outlook. World energy outlook फिर से ये रिपोर्ट है। अब ये रिपोर्ट जो है वो IEA international energy agency, इसने जारी किया वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक, ठीक है। तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है, ठीक। ये 1973 में जो ऑयल क्राइसिस हुआ था, 1973 में जो ऑयल क्राइसिस हुआ था उस समय एस्टेब्लिश हुआ था। तो established by the support of OECD, तो created by established by the OECD. OECD भी इंपॉर्टेंट बॉडी है, organisation for economic cooperation and development, ठीक है। तो उस समय जो है ये एस्टेब्लिश हुआ था 1973 ऑयल क्राइसिस के टाइम पे, ठीक है। तो ये बेसिकली जो है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है ये इंपॉर्टेंट बॉडी है। तो इसमें टॉपिक में आपको ये रिपोर्ट का नाम पता होना चाहिए, आईईए रिलीज करती है आपको ये पता होना चाहिए, और आईई के ए के बारे में जो आपको ये पता होना चाहिए कि 1973 में एस्टेब्लिश हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वो आप मान लीजिए पेरिस है, ठीक है, पेरिस जो कि फ्रांस का तरीके से कैपिटल है, ठीक। इसके अलावा OECD के द्वारा एक तरीके से क्रिएट हुआ था और इंडिया जो है इसका एसोसिएट मेंबर है। 2017 में जो है इंडिया एसोसिएट मेंबर बना था, तो इंडिया जो है इसका एसोसिएट मेंबर है। ये आपको ध्यान होना चाहिए कि इंडिया इसका एसोसिएट मेंबर है। और इसका जो रिपोर्ट आता है, ठीक है, इसका जो रिपोर्ट आता है वो आपको पता होना चाहिए। एक तो रिपोर्ट जो है ये वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक ये तो दिया हुआ है, इसके अलावा नेट जीरो बाय 2050, तो ये एक तरीके से जो है रिपोर्ट जारी करती है किस प्रकार से जो है green house emission green house gas emission को 2050 तक जो है वो नेट जीरो किया जाए, तो इसको लेकर रिपोर्ट जारी करती है नेट जीरो बाय 2050, एक ये रिपोर्ट का नाम है। और दूसरा जो रिपोर्ट है वो है इंडिया एनर्जी आउटलुक। तो इंडिया को लेके जैसे वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक जारी किया है तो इंडिया को लेके ये इंडिया एनर्जी आउटलुक जो है ये जारी करती है, ठीक है। तो ये दोनों जो है रिपोर्ट आपको पता होना चाहिए, सारे के सारे आज के टॉपिक में रिपोर्ट्स ज़्यादा हैं, ठीक है।
अब आइए ग्रीन हाउस गैस बुलेटिन, ठीक है। तो ग्रीन हाउस गैस बुलेटिन जो है एक तरीके से ये भी रिपोर्ट ही है, ये भी रिपोर्ट ही है। और ये जो है आज के जितने भी टॉपिक्स में जिन सारे के सारे रिपोर्ट जो हैं आप जाके शॉर्ट नोट्स बना ही लीजिएगा। ये वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, जैसे इंडिया में आप लोग नाम सुनते होंगे IMD, Indian meteorological department, similarly दुनिया के लेवल पे जो है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है और ये स्पेशलाइज एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की। तो यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज एजेंसी है, यूनाइटेड नेशन की कई, कई स्पेशलाइज एजेंसी है, प्रिंसिपल एजेंसी छः ही है। आप देखेंगे तो प्रिंसिपल एजेंसी जो है यूनाइटेड नेशन की छः ही है, जैसे यूएनएससी हो गया, ठीक है, United Nation Security Council UNGA हो गया, यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरिएट हो गया, तो यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरिएट हो गया, मेरे ख्याल से United Nation Economic and Social Council जो है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, ये भी इसकी प्रिंसिपल बॉडी ही है। और एक और एक और है, क्या कहते हैं, ICJ, International Court of Justice, तो एक हो गया, दो हो गया, तीन, चार, पाँच, एक और कोई छूट रहा है, ठीक। तो वो छः जो है प्रिंसिपल बॉडी है, बाकी जितनी भी होती हैं स्पेशलाइज एजेंसी होती हैं। तो पूछा जा सकता है भाई कि ये प्रिंसिपल बॉडी है स्पेशलाइज एजेंसी है, ठीक। तो United Nation for Meteorology Weather and Climate, तो ये जो है इसको लेकर जो है मेट्रोलॉजी, इसका काम क्या है, डब्ल्यू एम ओ रिपोर्ट जारी किया है, पहली बात वो ये पता होना चाहिए। दूसरी बात जो ये डब्ल्यू एम ओ है, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है। तो जो भी हाइड्रोलॉजी, जैसे आप लोग पढ़ते हैं इकोलॉजी, इकोलॉजी क्या होता है, जो एनवायरनमेंट है उसकी स्टडी होती है। तो ये क्या देखती है, ये हाइड्रोलॉजी देखती है। और क्या देखती है, ये क्लाइमेटोलॉजी, मतलब कहाँ बारिश होगी कहाँ नहीं होगी, क्लाइमेट का फॉरकास्ट क्या होगा, समझ रहे हैं ना। अगर कोई साइक्लोन आने वाला है, कोई स्टॉर्म आने वाला है, कोई तरीके से तूफान आने वाला है, उससे लोगों का नुकसान होने वाला है, तो उसके लिए एक अर्ली वार्निंग सिस्टम, जो डब्ल्यू एम ओ के बारे में बता रहा हूँ कि ये अर्ली वार्निंग सिस्टम जो है उसका काम करती है, ठीक है, अर्ली वार्निंग सिस्टम का और फॉरकास्टिंग का, कि भाई कुछ अगर इस तरीके से इवेंट होने वाला है तो पहले से अनुमान लगाना, इसके बाद सेटेलाइट सिस्टम वगैरह की मदद से, ठीक है। तो नासा उसा के सेटेलाइट सिस्टम की मदद से जो है, चाहे <clears throat> जो भी ग्लोबली सेटेलाइट सिस्टम है उसकी मदद से जो है ये रिपोर्ट जारी करती, क्या कहते हैं, फॉरकास्टिंग करती है, फॉरकास्टिंग करती है, वार्निंग देती है, ठीक है। तो इंडिया में अपने पास आईएमडी है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ठीक है। तो डब्ल्यू एम के बारे में आपको इतना पता होना चाहिए, नाइनटीन फिफ्टी में एस्टेब्लिश हुई थी, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक। अब आइए नेक्स्ट टॉपिक पे, स्टेट ऑफ मैंग्रोव। <clears throat> तो मैंग्रोव जो है, मैंग्रोव एक तरीके से फॉरेस्ट है। जब लोग फॉरेस्ट पढ़ते होंगे तो उसमें मैंग्रोव भी, मैंग्रोव भी आता होगा, ठीक है। तो मैंग्रोव जो भी सेलाइन एरिया है, सेलाइन एरिया समझ रहे हैं, जहाँ पे एक तरीके से सी जो है, सी और रिवर कहीं पे अगर मिलते हो या सी का वाटर अगर कहीं पे एक तरीके से लेक या लेगून बना हुआ है, तो सेलाइन एरिया में एक तरीके से ये फॉरेस्ट होता है, मैंग्रोव फॉरेस्ट। तो इंडिया में भी जो है कई ऐसे जगह हैं जहाँ पे ये होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको सीक्वेंस पता होना चाहिए कि इंडिया में सबसे ज़्यादा, सबसे अगर आपसे डायरेक्टली पूछ दे कि सबसे ज़्यादा मैंग्रोव फॉरेस्ट कहाँ पे है, तो वेस्ट बंगाल में फर्स्ट नंबर पे वेस्ट बंगाल है, बिल्कुल इसको भी याद कर लीजिए। फिर सेकंड नंबर पे गुजरात है, ये आपको याद करना है। और तीसरे नंबर पे अगर यूटी को हम लोग इंक्लूड करें तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, ठीक है। तो आपको ये सीक्वेंस तो याद होने ही चाहिए, ठीक है। ये तीनों सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए, भले इसके बाद का आपको आंध्र प्रदेश याद रहे नहीं रहे, ये शुरुआत के तीन याद होने चाहिए, ठीक है।
तो कुल मिला के अपने देश में कुल मिला के बारह यूटी, जो भी बारह स्टेट और यूटी हैं, और सबको काउंट कर लिया जाए तो ये सभी के सभी जो है मैंग्रोव कवर हैं। तो मैंग्रोव फॉरेस्ट जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉरेस्ट है और इंडिया में ऑलमोस्ट, अगर ऑलमोस्ट देखा जाए तो four thousand ninety ninety two इतना जो है, इतना स्क्वायर किलोमीटर जो है ये मैंग्रोव का एक तरीके से क्या है, एरिया है, ठीक है। और जो हाल वाला जो Indian Indian state of forest report जिसका मैंने शायद कल चर्चा किया था 2021 में जो जारी हुआ था, तो इसमें जो है देखा गया कि 2019 की अपेक्षा 2019 की अपेक्षा जो है जो मैंग्रोव फॉरेस्ट है वो कुछ परसेंट, बहुत ज़्यादा नहीं, कुछ परसेंट जो है वो इंक्रीज ही हुए हैं, ठीक है। तो इंक्रीज हुए हैं, ये अच्छी बात है, ठीक। और टॉप फाइव स्टेट तो आपको ध्यान रखने ही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है स्टेट ऑफ मैंग्रोव, ये रिपोर्ट फिर से रिपोर्ट आया, आज के सारे टॉपिक में रिपोर्ट ही है, ठीक है। तो ये रिलीज किया गया है। तो ग्लोबल मैंग्रोव अलायंस ये एक बॉडी है, इसने रिलीज किया है। तो इस बॉडी ने जो है ग्लोबल मैंग्रोव अलायंस ने रिलीज किया है और ग्लोबल मैंग्रोव अलायंस जो है एक तरीके से बॉडी है, इसने रिलीज किया है। तो ये सारे पॉइंट्स जो है आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे जैसे जिक्र किया हुआ है, जिसके बारे में Indian state of forest report दो हज़ार इक्कीस के बारे में जिक्र किया हुआ है कि यहाँ पे इंक्रीज किया है, इंक्रीज ऑफ 17 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। तो 2019 से जो है वो मैंग्रोव फॉरेस्ट इंक्रीज किया है, ठीक है। इसके अलावा सबसे यहाँ पे सुंदरबन जो है वेस्ट बंगाल का, जो वेस्ट बंगाल का सुंदरबन है वो सबसे बड़ा एक तरीके से जो है मैंग्रोव फॉरेस्ट है दुनिया का। तो सुंदरबन जो है वो दुनिया का सबसे मैंग्रोव बड़ा क्या कहते हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट है। और मेरे ख्याल से जो सुंदरबन का जो मेजर पोर्शन है, लगभग लगभग दो तिहाई जो है वो बांग्लादेश में है, ठीक है। जो बांग्लादेश जो है वो बंगाल से बॉर्डर लगता है तो बांग्लादेश में चला जाता है। और मेरे ख्याल से वन बाई थर्ड ही जो है वो इंडिया के पास जो है वो मैंग्रोव फॉरेस्ट है सुंदरबन का, ठीक है। तो सुंदरबन जो है एक तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे रॉयल बंगाल टाइगर, तो रॉयल बंगाल टाइगर जो है ये यहाँ पे पाया जाता है। तो रॉयल बंगाल टाइगर ये आपको पता ही होगा। और इसके अलावा यहाँ पे जो है जो भी एस्चुराइन क्रोकोडाइल होते हैं, मतलब जो भी सॉल्टी क्रोकोडाइल फ्रेश वाटर कई जगह पाए जाते हैं, जो एस्चुराइन क्रोकोडाइल होते हैं, एस्चुराइन क्रोकोडाइल जो होते हैं जो सॉल्टी वाटर में पाए जाते हैं, वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एस्चुराइन क्रोकोडाइल के साथ एक अलग अलग वैरायटी भी होती है, एक मगर वैरायटी भी होती है, ठीक है। एक जो चंबल सेंचुरी, जो अपना चंबल एक तरीके से जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो अपना मध्य प्रदेश में है, वहाँ भी पाया जाता है, ठीक है। तो तीन वैरायटी जनरली होती हैं, कहीं अगर आएगा तो मैं उसको कवर करा लूँगा, ठीक है। तो ग्लोबल मैंग्रोव अलायंस ने इसको रिपोर्ट को जारी किया था। और ग्लोबल मैंग्रोव अलायंस एक तरीके से बॉडी है जो कि 2018 में जो है 2018 में ये एक तरीके से स्टेब्लिश हुई थी। वर्ल्ड ओशियन समिट जब हुआ था उस समय कंजर्वेशन इंटरनेशनल IUCN और वर्ल्ड इंटरनेशनल और WWF इसने मिल के जो है world world wild life fund, तो इसने रिलीज किया रिलीज किया था ये। तो उस वर्ल्ड ओशियन समिट हुआ था उस समय ये स्टेब्लिश हुई थी। तो मैंग्रोव के बारे में जो आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि मैंग्रोव कुछ नहीं होता, इसे फॉरेस्ट, नॉर्मल फॉरेस्ट होता है, तो सेलाइन वाटर में जो सॉल्टी वाटर होता है एक तरीके से, तो वहाँ पे जो है ये मैंग्रोव फॉरेस्ट होता है। तो मैंग्रोव में क्या होता है, मैंग्रोव में जो है एक तरीके से ट्री होगा, क्या होंगे, पेड़ पौधे होंगे, ट्री एंड श्रब, ठीक है, एंड श्रब, ठीक है। तो उसमें बेसिकली क्या होता है कि इसमें दो इंपॉर्टेंट टर्म जो होते हैं वो आपको पता होना चाहिए। इसलिए इंपॉर्टेंट है कि नॉर्मल जो वाटर होता है उसमें फॉरेस्ट हो सकते हैं, लेकिन सेलाइन वाटर में क्योंकि ऑक्सीजन लेवल जो है वो जड़ों में, जड़ों में क्या होता है, जो जड़ होती हैं पेड़ पौधों की उनको ऑक्सीजन चाहिए होता है, तो सेलाइन वाटर में एक तरीके से पौधे का दिक्कत हो जाता है। तो इसमें दो इसकी इंपॉर्टेंट क्वालिटी होती है। एक इसकी जो इंपॉर्टेंट क्वालिटी होती है मैंग्रोव की कि भाई कम ऑक्सीजन में, लो ऑक्सीजन में जो है ये एक तरीके से रह सकता है। ये जो फॉरेस्ट है, ये ट्री है, मैंग्रोव ट्री एक तरीके से मान लीजिए, तो लो ऑक्सीजन में भी जो है एक तरीके से ये रह सकता है, पहली बात। दूसरी बात इसमें जो एक क्वालिटी होती है वो होता है न्यूमेटोफोर। ये टर्मिनोलॉजी यूज की जाती है हिंदी में, देखिएगा इसका क्या टर्मिनोलॉजी है, न्यूमेटो, न्यूमेटोफोर। तो न्यूमेटोफोर जो है ये टर्मिनोलॉजी यूज की जाती है। तो न्यूमेटोफोर जो है एक तरीके से ये ऑक्सीजन जो है, इसकी जो जड़ें होती हैं वो ऑक्सीजन जो है वो सॉल्टी वाटर में भी जो है ऑक्सीजन जो है वो एब्जॉर्ब कर लेती हैं, तो उसको न्यूमेटोफोर कहते हैं। इसके अलावा इसके जो एक तरीके से विविपोरस भी इनको कहा जाता है, विविपोरस। तो आपसे टर्मिनोलॉजी पूछ रहे कि विविपोरस किससे रिलेटेड है, तो मैंग्रोव से रिलेटेड है, क्योंकि सीड जर्मिनेट इन इटसेल्फ। तो इसके जो जड़ें होती हैं, जैसे कोई भी पेड़ पौधा होता है उसके जो बीज जो होता है, उसका सीड जो होता है वो मिट्टी पे गिरता है तो वापस कोई पौधा जो है वो जन्म लेता है। लेकिन इसके इसकी जो सीड होती है वो पौधे पे ही अगर गिरे और पौधे पे ही गिरे तो सीड जर्मिनेट इन इटसेल्फ, मतलब उसी से जो है एक नया पौधा निकल जाता है, समझ रहे हैं ना। तो विविपोरस और न्यूमेटोफोर ये दो टर्म याद रखिएगा मैंग्रोव से रिलेटेड है। न्यूमेटोफोर मतलब कि ऑक्सीजन जो है वो सप्लाई एब्जॉर्ब कर सकती है इन सॉल्टी वाटर, और विविपोरस का मतलब ये हुआ कि भाई सीड जर्मिनेट इन इटसेल्फ, मतलब ट्री जो है उसके अंतर्गत ही जो है ये सीड जो है जर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है, इन इटसेल्फ, ठीक। तो ये पॉइंट आपको बताना चाहिए स्टेट मैंग्रोव के बारे में। तो सबसे बड़ा जो मैंग्रोव मैंने बता दिया सुंदरबन है, ठीक है। इसके अलावा भी इसे इसमें गैंगेटिक मैंने बता दिया कि यहाँ पे जो है एस्टुराइन क्रोकोडाइल पाया जाता है और रॉयल टाइगर पाया जाता है और गैंगेटिक डॉल्फिन, तो डॉल्फिन भी जो है यहाँ जो है सुंदरबन में जो है वहाँ पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा इंडिया में कई ऐसे मैंग्रोव हैं, जैसे भितरकनिका है। भितरकनिका का नाम सुनते होंगे कि भाई जो ओडिशा में ब्राह्मणी और बैतरणी जो नदी है, ब्राह्मणी बैतरणी जो नदियाँ हैं, <clears throat> जहाँ पर तरीके से जो ऑलिव रैडली टर्टल, जो ऑलिव टर्टल्स हैं वो भी पाए जाते हैं। तो भितरकनिका भी जो है एक तरीके से मैंग्रोव है, ठीक है। तो भितरकनिका ओडिशा हो गया है, तो ये भितरकनिका के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा एक और जो मैंग्रोव है पिचावरम, तो पिचावरम जो है आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कि जो पिचावरम एक तरीके से मैंग्रोव फॉरेस्ट है ये कहाँ पे है, ठीक है। आपको पता नहीं होगा तो सर्च कर लीजिएगा कि ये किस स्टेट में पिचावरम पड़ेगा, ठीक है। तो I think that is enough for mangrove forest. Next is lead poisoning, ठीक। तो लेड पॉइजनिंग जो है रिपोर्ट जो है ये चूंकि लेड जो है एक तरीके से हम लोग किसी वाटर के थ्रू, मान लीजिए ग्राउंड वाटर में लेड है, ठीक है, ग्राउंड वाटर में लेड है, अगर अपने बॉडी में चला गया तो वो एक तरीके से क्या होगा, शरीर के लिए नुकसानदायक होगा, ठीक है। तो इंडिया में देखा गया कि इंडिया में लेड पॉइजनिंग काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। और खासकर जो ये नॉर्थर्न स्टेट हैं, जैसे बिहार हो गया, यूपी हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, यहाँ पे जो है जो ब्लड में है उसमें लेड क्वांटिटी ज़्यादा पाई गई है। और लेड जो है वो <clears throat> नॉर्मली जो है अर्थ क्रस्ट में भी पाया जाता है, चाहे माइनिंग होती है उसमें भी होता है। इसके अलावा जो हम लोग एक तरीके से जो आर्टिफिशियल्स जो भी यूज करते हैं, आर्टिफिशियल एक तरीके से प्रोडक्ट्स, उसमें भी जो है वो लेड पाया जाता है, ठीक है। तो लेड का जो है आपको कहीं भी बॉडी में अगर लेड जाता है तो आपके हेल्थ को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है, उससे कई समस्याएं आ सकती हैं। जो बच्चे होते हैं उनका लोअर आईक्यू एक तरीके से उनके एक तरीके से विकास नहीं हो पाता उनके ब्रेन का, headache, nausea, irritability, tiredness, stomach ache, ये सब तो समस्या जो है वो बनी रहेगी, ठीक है। इसके अलावा प्री मेच्योर्ड बर्थ, मतलब जो एक तरीके से महिलाएं होती हैं उनमें समय से पहले से नाइन मंथ पीरियड होता है जनरली बच्चे के एक तरीके से जन्म का, तो समय से पहले ही अगर लेड लेड एक तरीके से उनके बॉडी में अगर जाता है किसी किसी फॉर्म में, तो प्री मेच्योर्ड बर्थ हो सकता है बच्चा जो है सेवन मंथ में ही जो है एक तरीके से उसका रिप्रोडक्शन होना पड़े, उसका तरीके से जो है जन्म हो जाए, ठीक है। तो ये सभी जो है एक तरीके से आपको पॉइंट पता होना चाहिए। इसका बर्थ जो है वो हो सकता है प्री मेच्योर बर्थ, मतलब पहले ही उसका जन्म हो जाए, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स जो है आपको पता होने चाहिए। और <clears throat> नेक्स्ट जो है वो ग्रीन क्रैकर। तो एक मैं जो शुरुआत वाला जो टॉपिक होता है अपना प्रीलिम्स वाला, उसमें मैं कोशिश करूंगा कि जितने भी इस तरीके से डिजीज होती हैं, चाहे लेड से होता है, मरकरी से होता है या किसी और चीज़ से होता है, तो फ्लो तो वो सारे के सारे कवर कर दूँ मैं, तो भी उससे भी क्वेश्चन बनते हैं। एक थी ग्रीन क्रैकर। तो ग्रीन क्रैकर जो है ये क्या है, तो ग्रीन क्रैकर जैसे ही हम लोग जो <clears throat> पटाखे छोड़ते हैं, आपने बचपन में छोड़े होंगे पटाखे, तो पटाखे जो है जनरली हम लोग दिवाली के टाइम पे, जो दिवाली होता है अपना, उसमें पटाखे यूज करते हैं। तो हम लोग क्या करते थे बेसिकली पटाखे होते थे उसको धूप में धूप में दो चार दिन जो है उसको सुखा के जो है पटाखे हम लोग जलाते थे। तो आप लोग भी अगर ऐसा किया होगा तो बताइएगा। तो पटाखे हम लोग ऐसे ही बचपन में जो हर कोई इंजॉय करना चाहता है पटाखे जलाता है। तो अगर बिल्कुल से एक तरीके से आप लोग नोटिफिकेशन सुप्रीम कोर्ट जारी कर दे कि भाई पटाखे कोई नहीं छोड़ेगा, तो क्या होगा भाई, कोई मानेगा नहीं मानेगा, बिल्कुल नहीं मानेगा, ठीक है। तो एक तरीके से हुआ कि भाई जब पटाखे वाला इशू जब आया तो भाई हुआ क्या कि भाई कुछ ऐसा इनोवेशन किया जाए कि पटाखे भी सभी इंजॉय कर सकें जब ऐसे त्यौहार हो, ठीक है, शादियाँ हो, त्यौहार हो, और दूसरी बात जो है पॉल्यूशन भी ना हो, ठीक है, तो पॉल्यूशन भी ना हो। तो उसके लेके बेसिकली ये ग्रीन क्रैकर बनाया गया और ये जिम्मेदारी जो दी गई वो एक तरीके से सी एस I R NEERI. तो नीरी एक बॉडी है, ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए कि नीरी एक बॉडी है, ठीक है, सी एस I R. तो सी एस I R जो है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये रिसर्च और डेवलपमेंट में इंडिया के अंतर्गत रिसर्च और डेवलपमेंट में एक तरीके से काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है सी एस I R, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। और रिसर्च डेवलपमेंट देखती है, इसका हेडक्वार्टर जो है वो दिल्ली है। ये सारे जो फैक्ट्स हैं आपको पता होना चाहिए। हेडक्वार्टर इसकी दिल्ली है। 1942 में एस्टेब्लिश हुई थी, 1942 में ये एस्टेब्लिश हुई थी। और इसके जो प्रेसिडेंट हैं सी एस I R के जो प्रेसिडेंट कोई भी बॉडी होती है उसके एक्स ऑफिसो प्रेसिडेंट होते हैं, तो प्रेसिडेंट सबसे बड़ी जो पॉइंट है वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो प्रेसिडेंट इसके प्राइम मिनिस्टर होते हैं और जो भी इसके मिनिस्टर होते हैं वो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। मतलब सी एस जो मिनिस्ट्री ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी, क्योंकि सी एस I R जो है मिनिस्ट्री ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आ जाती है, तो उसके जो भी मिनिस्टर होंगे वो वाइस प्रेसिडेंट हो जाएंगे और प्रेसिडेंट जो है प्राइम मिनिस्टर होंगे।
एक जो पुरस्कार आप लोग सुनते होंगे शांति स्वरूप भटनागर, ये इस पे शायद क्वेश्चन भी आया हुआ है, तो शांति स्वरूप भटनागर आप लोग चेक कर लीजिएगा। यूपीएससी पुरस्कार पे भी काफ़ी क्वेश्चन पूछती है प्राइज पे, ये पुरस्कार किसको मिला, वो पुरस्कार किसको मिला। तो हाल में जो भी पुरस्कार मिलते हैं उसकी एक लिस्ट बना लीजिएगा। तो शांति स्वरूप भटनागर जो एक तरीके से ये प्राइज मिल, मिलता है, ये इन्हीं के फाउंडर थे, सी एस I R के फाउंडर थे, उनके नाम पे जो है रिसर्च डेवलपमेंट के फील्ड में ये पुरस्कार मिलता है। तो हाल में मेरे ख्याल से 2021 में मिला है, एक बार चेक कर लीजिएगा किसको मिला है, ठीक है। तो यहाँ पे चूंकि ग्रीन क्रैकर्स की बात हुई तो ऐसे कुछ क्रैकर्स बनाए गए, पटाखे बनाए गए जो कि भाई कम आवाज़ करें। सबसे पहले लेस पॉल्यूशन, आवाज़ कम करें और पॉल्यूशन कम करें, ठीक है। तो लेस पॉल्यूशन, दूसरी बात जो है लेस पॉल्यूशन, इसके अलावा आवाज़ कम करें तो लेस साउंड, ठीक है। तो लेस साउंड और लेस पॉल्यूशन, तो इन सभी चीज़ों पर जो है बेसिकली काम किया गया और बनाए गए। और इसका सर्टिफिकेशन जो है वो एक बॉडी है पैसो, पैसो, ठीक है। ये इस तरीके से सर्टिफिकेशन इसका कि इसका नाम है पैसो का full form petroleum and explosive safety organisation, petroleum and explosive safety organisation. इस, इसको, इसको काम मिला है कि भाई ऐसे पट-, पटाखे बनाओ जिसमें जो भी हार्मफुल एक तरीके से मटेरियल होते हैं, हार्मफुल में एक तरीके से जो भी हार्मफुल मटेरियल होते हैं वो जो है वो ना हो, ठीक है। जैसे आर्सेनिक हो गया तो आर्सेनिक जो है आर्सेनिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा मरकरी नहीं होना चाहिए, ये सभी जो है एक्सक्लूड कर दिए गए। बेरियम, तो बेरियम नाइट्रेट जनरली यूज होता था तो बेरियम नहीं होना चाहिए थे। आपको पता होना चाहिए कि आर्सेनिक, मरकरी, बेरियम ये सभी के सभी जो है जो ग्रीन क्रैकर्स बनाए गए उसको एक तरीके से एक्सक्लूड किया गया, क्वांटिटी कम की गई, ठीक है। और ये पेसो जो है ये बॉडी है डी पी आई आई टी, ठीक है। तो डी पी आई आई टी जो है department of I think industrial कुछ ऐसे है, फुल फॉर्म इसका चेक कर लीजिएगा डी पी पी आई टी का, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री में आता है, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग आता है सर, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग ये लास्ट का वर्ड है। तो ministry of commerce and industry जो है इसके अंतर्गत ये डी पी आई टी आता है। तो उसी के तहत जो है, इसी के अंतर्गत ये पेसो जो है petroleum and explosive safety organisation जो है ये बॉडी आती है, ठीक है। और इसने जो है ग्रीन क्रैकर्स को एक तरीके से सर्टिफिकेशन का काम मिला है कि भाई ये सर्टिफिकेशन करती है कि ये ग्रीन क्रैकर है या नहीं है। तो इसमें तीन तरह के क्रैकर बनाए गए, श्वास, स्टार, सफल, यहाँ फुल फॉर्म दिया हुआ है, safe water releaser, safe thermite cracker, safe minimal aluminium, ठीक है। और approved by licence manufacturers approved by C S I R, ठीक। तो ये होता क्या कि कोई पटाखे छूटते हैं तो उसमें एक तरीके से जो इसमें कोशिश की गई कि जो भी इसमें एक तरीके से वेपर जो भी आ, निकलते हैं इसमें वाटर वेपर निकलता है। जब पटाखे इसमें छूटते हैं, जो ग्रीन क्रैकर पटाखे छूटते हैं, जो ग्रीन क्रैकर जो जो बनाए गए हैं, जो छूटते हैं, इनको जब हम लोग जलाते हैं तो वाटर वेपर निकलता है। तो वाटर वेपर एक तरीके से निकलता है, इसका काम क्या होता है वाटर वेपर का कि जो भी उसमें पॉल्यूटेंट होते हैं तो पॉल्यूटेंट के साथ एक तरीके से वो कंबाइन होता है, मतलब हवा में नहीं जा पाता है। हवा में अगर चला गया तो फिर दिक्कत है। तो पॉल्यूटेंट सप्रेसेंट का काम करता है, उसको सप्रेस कर देता है, ठीक है। तो पॉल्यूटेंट सप्रेसेंट का काम करता है। तो ये इसका एक तरीके से काम है कि वाटर वाटर वेपर रिलीज किया और पॉल्यूटेंट सप्रेसेंट का काम किया। एक ये इसका इनोवेशन हुआ। दूसरा जो भी हार्मफुल केमिकल थे उसको हटा दिया गया और इसके वॉल्यूम को भी जो है वो डिक्रीज किया गया, लेस साउंड किया गया। तो आई थिंक जो है आज का ये लास्ट टॉपिक था। फिर से हम लोग कल वाला जो है कुछ टॉपिक्स और बचे हैं Short News में, उसको खत्म कर देंगे और अपना Current Affairs जो है चालू रहेगा। तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।